अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड टीचर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इस साल पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने ग्रेड थ्री से ग्रेड एट के School Based Assessment टेस्ट के लिए पेपर्स को PEC bank item से जनरेट करने और डाउनलोड करने का कहा है। तो बहुत सारे टीचर्स ऐसे हैं जिनको पेपर जनरेट करने का तरीका समझ नहीं आ रहा और कुछ टीचर्स ऐसे हैं जिन्होंने पेपर तो जनरेट कर लिया है लेकिन वो mobile phone से डाउनलोड नहीं कर पा रहे। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आपकी रहनुमाई करूंगा कि आप अपने पेपर जनरेट कैसे कर सकते हैं और इसके अलावा उन जनरेटेड पेपर को आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मुकम्मल तरीका समझना है। और इसके साथ ही अगर आप पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट से हैं तो आपसे गुजारिश होगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और इसके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। तो आइए मैं आपको सिखाता हूं कि आपने पेपर जनरेट कैसे करने हैं और उसके बाद आपने अपने पेपर्स को डाउनलोड करके प्रिंट कैसे निकलवाना है।
रिस्पेक्टेड टीचर्स, सबसे पहले आपको PEC ITEM BANK का लिंक आपके ग्रुप्स में एईओज़ की तरफ से दिया जाएगा या किसी और एजुकेशनल ग्रुप में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। आपने उस लिंक पर क्लिक कर लेना है या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में आपको ये लिंक दे देता हूँ, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने इसमें अपना स्कूल का E M I S code लगाना है। E M I C code लगाने के बाद आपने पासवर्ड लगाना है जो कि तमाम पंजाब के स्कूल का एक ही है, PEC वन टू थ्री। उसके बाद आपने नीचे I am not a robot पे क्लिक करके साइन इन कर देना है। जैसे ही आप इसको साइन इन करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्कूल का नाम आ गया है और उसके अलावा यहाँ पे जितने पेपर जनरेट हो चुके हैं वो भी आ रहे हैं और नीचे जनरेट पेपर का ऑप्शन भी आ रहा है। तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपसे पूछेगा सेलेक्ट पेपर ग्रेड, यानी आप किस ग्रेड का बना रहे हैं। तो थ्री क्लास से लेकर एट क्लास तक आप ये पेपर बना सकते हैं। तो यहाँ से मैं एक सेलेक्ट कर लेता हूँ क्लास फोर को। उसके बाद आपने नेक्स्ट सेलेक्ट करना है सब्जेक्ट कौन सा बना रहे हैं। उसके लिए मैं अगर रियाजी का लेता हूँ, मैथ का लेता हूँ, तो नेक्स्ट ऑप्शन जो है आपके पास है सेक्शन की। तो इसमें मुख्तलिफ सेक्शन दिए गए हैं, तो आप कोई भी एक सेक्शन सेलेक्ट कर सकते हैं कोई एक पेपर जनरेट करने के लिए। सेक्शन सेलेक्ट करने के बाद लास्ट में ऑप्शन है स्टार्ट ऑटो पेपर जनरेशन, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपका पेपर जनरेट हो गया है। यहाँ पे लिस्ट में आ गया four class math section A. उसके बाद रिस्पेक्टेड टीचर्स, सबसे बड़ा मसला जो आ रहा है तमाम टीचर्स को पेपर जनरेट किए हुए हैं लेकिन वो पेपर ओपन नहीं हो रहे, डाउनलोड कैसे होंगे और ये पेपर आप प्रिंट कैसे निकलवा सकते हैं। इसके लिए रिस्पेक्टेड टीचर आपने अपने मोबाइल को लैंडस्केप मोड पे लगाना है। लैंडस्केप मोड पे लगाने के लिए आपके पास ये ऑप्शन होता है ऑटो रोटेट का, इसको ओके करके आपने अपने मोबाइल को लैंडस्केप में कर लेना है और इस तरह से आप देख सकते हैं अब आपके पास बहुत सारी ऑप्शन और भी आ गई हैं। इसमें आप देख सकते हैं एमसीक्यूज जनरेटेड पेपर है और सी आर क्यू भी है।
अगर आपने एमसीक्यूज़ का पेपर डाउनलोड करना है तो इसमें मुख्तलिफ ऑप्शन है, इंग्लिश में हो उर्दू में हो। हमारा जो मीडियम है वो इंग्लिश हो गया, तो आपने इंग्लिश पे क्लिक करना है। और अगर आपका उर्दू का पेपर है या इस्लामियत का है, आप उसको उर्दू में भी डाउनलोड कर सकते हैं। रिस्पेक्टेड टीचर्स, यहाँ पे ऑप्शन आया हुआ है सिंगल कॉलम और डबल कॉलम। सिंगल कॉलम भी आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ और डबल कॉलम भी डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो आपने डबल कॉलम करना है, इससे आपकी कॉस्ट कम आएगी, प्रिंटिंग कॉस्ट कम आएगी। तो यहाँ पे सिंगल कॉलम पहले हम कर लेते हैं और इसको देखते हैं कि सिंगल कॉलम पेपर किस तरह से है। उसके बाद हम डबल कॉलम भी करेंगे तो डबल कॉलम में आपकी जो कॉस्ट है वो मिनिमाइज हो जाएगी। तो मेरा आपको यही मशवरा होगा कि आपने डबल कॉलम करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पेपर जनरेट होके आ गया है और इसमें आप देखें तो एमसीक्यूज़ दिए गए हैं, पच्चीस हैं, ये एमसीक्यूज़ पेपर था। अब आपने इसको यहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट्स हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको डाउनलोड का ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं डाउनलोड हो गई है फाइल। अब इसको हम ओपन भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका पेपर जो है वो जनरेट हो गया है। अब हम डबल कॉलम को भी चेक कर लेते हैं कि डबल कॉलम क्या है, उससे हमारी कैसे बचत हो सकती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डबल कॉलम पे मैंने क्लिक कर दिया है और डबल कॉलम पेपर अभी हमारे सामने आ जाता है। ये डबल कॉलम पेपर भी हमारे पास ओपन हो गया है, वही पेपर है, लेकिन यहाँ पे अब आप देख सकते हैं दो कॉलम्स बनाए गए हैं एक ही पेज पे, यानी आपके पेजेस की बचत हो गई है। इस पेपर में फॉन्ट्स को स्मॉल कर दिया गया और आपके पेपर की यहाँ से बचत हो सकती है। रिस्पेक्टेड टीचर, अब हम सी आर क्यू वाला पेपर भी डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं। इंग्लिश में सी आर क्यू हमने इसको यहाँ से डाउनलोड करना है, तो आप देख सकते हैं हमारा दूसरा सी आर क्यू वाला पेपर भी यहाँ से डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ से रूब्रिक को भी डाउनलोड कर सकते हैं, आंसर को भी डाउनलोड कर सकते हैं। लास्ट में ऑप्शन है रूब्रिक का या आंसर्स का, आप यहाँ से इनको भी डाउनलोड कर सकते हैं। और नंबरों की जो डिटेल है रूब्रिक में कि किस तरह से आपने अवार्ड करने हैं मार्क्स, उसको भी चेक कर सकते हैं और इनके आंसर्स क्या है ये भी आप चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको पेपर बैंक आइटम से पेपर डाउनलोड करने का मुकम्मल तरीका समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपके जहन में कोई बात है, कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके साथ ही अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।